ये मैंने गेहूं के आटे से नाश्ते को बनाया है। खाने में बहुत ही बढ़िया लगते हैं ये। चाय के साथ इनको खाइए, ये फिर चटनी के साथ, सबको ही ये बहुत पसंद आएंगे। इस नाश्ते को मैंने दो तरह से बनाया है। जब कुछ समझ में ना आए कि क्या बनाएं तो आप इसको बना सकते हैं।
नमस्ते, मैं हूं दीपाली, cook with deepali में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस मजेदार सी रेसिपी को।
आटे के इस नाश्ते को बनाने के लिए एक बोल में मैंने चार से पाँच छोटे बड़े मिलाकर उबले आलूओं को छील कर ले लिया है। इनको अच्छे से हम मैश करेंगे, ग्रेट भी कर सकते हैं इनको। पोटैटो मैशर से इसको हम दबाकर मैश कर रहे हैं। उबले आलू जब भी लें तो पूरी तरह से जब ठंडे हो जाए तभी उनको लें। इससे क्या होता है कि इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं रहता है। आलूओं को देखिए मैंने अच्छे से मैश कर लिया है, तो अब इसको हम साइड में रख लेते हैं। अब ये मैंने तीन ब्रेड की स्लाइड्स को लिया है, इनको तोड़कर ग्राइंडिंग जार में डालेंगे। ये हमने फ्रेश ब्रेड को लिया है, वाइट या ब्राउन कोई भी ब्रेड आप ले सकते हैं। इनको मैंने तोड़ लिया है। अब जार को कवर करके इसको हम पीस लेते हैं। अब ये लीजिए, इसको मैंने पीस लिया है। तो ये देखिए कितना बढ़िया सा पाउडर फॉर्म में ये आ चुका है। तो इसको हम डाल देंगे मैश किए हुए आलूओं में। अगर आपके पास ब्रेड क्रम्ब रखा हो तो वो भी डाल सकते हैं। इससे क्या होता है कि बाइंडिंग के साथ साथ एक अच्छा स्वाद भी आता है। अब इसमें हम दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च को डालेंगे, पाँच से छह कड़ी पत्ते भी काट कर इसमें डाल रहे हैं। एक छोटे साइज का प्याज महीन चॉप करके इसमें डाल दिया है। अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे, जैसे दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर को और एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर को इसमें डालेंगे। आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर को डाल रहे हैं। एक छोटी चम्मच आमचूर पाउडर को डाल रहे हैं इसमें। इसकी जगह आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं। फिर आधा छोटी चम्मच अजवाइन को इसमें डालेंगे, बहुत बढ़िया सा इससे टेस्ट आता है। अब डाल रहे हैं इसमें हम एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे आलूओं का कलर काफ़ी अच्छा रहेगा। और आधा छोटी चम्मच इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। अब इसमें मसाले डालने के बाद दो टेबल स्पून चावल का आटा डालेंगे और फिर अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेंगे सबको। चावल के आटे की जगह आप चाहे तो सूजी को भी ले सकते हैं। मेरे पास हरी धनिया इस समय नहीं थी इसलिए मैंने इसमें नहीं डाली है। अगर आपके पास हो तो वो इसमें बारीक काट कर डाल सकते हैं। आलू मैंने मिला लिए हैं, थोड़ी देर के लिए साइड में रखेंगे इनको। अब एक दूसरा बोल लेकर इसमें हम एक कप गेहूं का छना हुआ आटा लेंगे और इसमें हमने आटे के हिसाब से ही नमक डाल दिया है। नमक आलूओं में भी डाला था इसलिए हिसाब से इसमें नमक डालना है। आधा छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालकर सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये तीखी नहीं होती है, बस इससे कलर काफ़ी अच्छा आ जाता है। एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर को भी इसमें डाल देते हैं। इसको बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो क्या होगा कि नाश्ते का जो रंग होगा वो काफ़ी डार्क हो जाएगा। सारी चीज़ें अच्छे से मिला ली हैं। अब इस पे थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसका एक बैटर तैयार कर लेंगे। बैटर आपको बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है, इसमें बिल्कुल भी लम्स ना हो, इस बात का आपको ध्यान रखना है, इसलिए स्मूथ बैटर तैयार करेंगे इसका। अब ये देखिए हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है सबको। अब बैटर की आप कंसिस्टेंसी को देख सकते हैं। ये देखिए इस तरह से हमने बैटर को तैयार किया है। चम्मच से आपको दिखाते हैं ठीक से। ये देखिए इस तरह से बैटर को रखना है, ना बैटर गाढ़ा है और ना ही ज़्यादा पतला।
हथेली को सबसे पहले ऑयल लगाकर चिकना करेंगे, फिर आलू जो तैयार किए थे उनमें से थोड़ा सा पोर्शन लेकर बॉल का शेप बनाकर इसके अंदर एक जगह बना लेंगे। जैसे हम कचौड़ियाँ वगैरह भरते हैं ठीक उसी तरीके से इस तरह से स्पेस कर लेंगे थोड़ा सा। इस नाश्ते को हम दो तरह से बनाएँगे। तो जगह बनाने के बाद इसमें हम बीच में थोड़ा सा चीज़ को रख लेंगे जो बच्चों को बहुत पसंद आता है। अब इसको हम अच्छे से कवर कर लेंगे और मन चाहा इसको शेप दे देना है। हम इसको ओवल शेप दे रहे हैं इस तरह से लंबाई में। ये देखिए हमने इसको बना लिया है, तो इसको हम प्लेट में रख लेंगे। और दूसरी तरह से कैसे बनाना है, तो हम थोड़ा सा पार्ट लेंगे फिर से आलू का और इसको हम गोल टिक्की का शेप दे देंगे। इस तरह से गोल टिक्किया की तरह हम इसको बना लेंगे। इनको भी आप कोई भी शेप दे सकते हैं। चीज़ और बगैर चीज़ वाले दोनों का शेप मैंने अलग रखा है जिससे पहचानने में आसानी हो सके। इसी तरह से बाकी को भी मैंने बना लिया है। अब पहले हम बगैर चीज़ वाली टिक्की को आटे के बैटर में इस तरह से दोनों तरफ से अच्छे से कोट कर लेंगे। अब इसको हम गरम तेल में डाल देते हैं। इसी तरह से एक एक करके कुछ टिक्कियों को और डाल देते हैं कोट करके आटे में, और बहुत सारी टिक्कियाँ एक साथ नहीं डालेंगे इसमें। शुरुआत में दो तीन मिनट इनको नहीं चलाएँगे। गैस की फ्लेम को हमने मीडियम टू हाई रखा है। एक तरफ से जब थोड़े से सिक जाएं तब इनको हम पलट लेंगे। धीमी आंच पर इनको नहीं सेकना है, नहीं तो क्या होगा ये बहुत ज़्यादा तेल एब्जॉर्ब करेंगे। जब तक इन पर अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए तब तक इसी तरह से बीच बीच में पलटते हुए इन्हें सेकेंगे। बीच में आप गैस की फ्लेम को मीडियम कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से हमने सेक लिया है पलटते हुए, काफ़ी बढ़िया सा दोनों तरफ से कलर आ चुका है इन पर। बहुत ज़्यादा डार्क कलर भी अच्छा नहीं लगता है। ये देखिए कितने बढ़िया से ये सिके हैं। इनको एक एक करके कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे। अगर आपने इस तरह का नाश्ता कभी नहीं बनाया है तो एक बार आप ज़रूर बनाकर देखिएगा, बहुत बढ़िया लगता है ये खाने में। और इसको बनाने के लिए बहुत ज़्यादा तामझाम की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब देखिए मैंने चीज़ वाले इसी तरह से डिप करके आटे में निकाल दिए हैं। जैसे हमने पहले सेके थे ठीक उसी तरह से इनको भी सेकना है, लेकिन सावधानी से इन्हें पलटें क्योंकि इनके अंदर चीज़ है। ये बच्चों को काफ़ी पसंद आते हैं। चीज़ की जगह आप पनीर को भी रख सकते हैं, वो भी खाने में बहुत बढ़िया लगते हैं। अब ये भी हमारे अच्छे से सीख चुके हैं, इनको भी कढ़ाई से बाहर निकाल लेते हैं। शाम की चाय के लिए ये नाश्ता हमारा तैयार हो चुका है। ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। इसको हम चटनी के साथ खाएंगे। सबसे पहले आपको चीज़ वाला दिखाते हैं कि ये अंदर से कैसा है। बच्चे तो पक्का खुश हो जाने वाले हैं इसको खाकर, बच्चों को ये काफ़ी पसंद आएगा। बगैर चीज़ वाला आपको दिखाते हैं। बस इसी तरह से आप एक कप आटे से बहुत सारा नाश्ता बनाकर तैयार कर सकते हैं। शाम की चाय के साथ खाइए या फिर सुबह नाश्ते में खाइए। खाने में ये बहुत अच्छे लगते हैं। आप भी इसको एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।